हर रोज सुबह सवेरे ही किसान की पतनी अपने खड़ की छत पर कुछ अनाज, कुछ फल और एक टोरी में पानी भड़ कर रख देती थी छोटी चड़िया वहां आती है ये किसान की पतनी बहुत यालू है ये हम छोटे पक्षों का बहुत ख्यार रखती है चिड़िया कुछ दाना खा लेती है और कुछ अनाज अपने बच्चों के लिए लेकर वहां से चली जाती है ममा आप हरो छट पर दाना क्यों रखती है बेटा क्योंके हमारे इस अनाज पर पक्षियों का भी अधिकार है जंगल का बहुत सा हिसा कार दिया गया है इसलिए अपक्षियों को जंगल से दाना पानी लेने में बहुत दिक्कत होती है आज मैं अपने दोस्तों को भी साथ लेकर जाओंगी मैं जाकर सबको बता देती हूँ चिड़िया अपने दोस्तों के पास चाती है कबूतर भेया इनसानों के बस्ती में एक घर की छट पर अनाज और फल होते हैं मैं हर रोज वहां से भोजन लेकर आती हूँ आप भी मेरे साथ आजाएं वहां कोई खत्रा तो नहीं है चुड़िया बहन नहीं कबूतर भेया किसान के पत्नी वो सब हमारे लिए ही रखती है मिठु मिठु भेया आप भी हमारे साथ चले हम भोजन लेने जा रहे हैं फिर वो तीनों दोस्त कालु कवे के पास जाती है मुगर इनसान इनसान बहुत बुरे होते हैं वो बंदूक भी चला देते हैं नहीं किसान की पत्री बहुत यालू है उनसे हमें कोई खत्रा नहीं है फिर वो सब दोस्त इनसानों की बस्ती की तरफ जाते हैं घर के चट पर इतना सारा भोजन देहकर पक्षी बहुत खुश होते हैं मैं बड़ा हूँ, इसलिए सबसे पहले मैं खाऊंगा नहीं कवे भीया, हम सब मिलकर एक साथ ही खाएंगे नहीं, ऐसा नहीं होगा, पहले मैं खाऊंगा जाता भोजन देहकर कवा लालेच में आ जाता है इसलिए वो दूसरे पक्षी बीदाना खा लेती है हम अपने परिवार के लिए बीदाना इस पोर्टली में डाल लेती है चिडिया ऐसे कहती है, क्योंकि चिडिया तो हर रोज अपने बच्चों के लिए भोजन लेकर जाती थी फिर वो सब पोर्टली में कुछ अनाज और फल डाल लेती है वो सब वहां से वापिस जंगल उड़ते है रास्ते में जाते हुए कालू कवे के दिल में फिर से लाल जा जाता है वो सब जंगल पहुंच जाते है कवे, आप हम सब का हिसा हमें बाढ़ कर दे दो कौन सा हिसा? मेरी पतनी भी इब भूकी है और मेरा जगू बेटा भी इस भोजन से तो उनका बेटी भरेगा चड़िया, मैंने आपको मना भी किया था कि इस कवे को साथ ना ले कर जाओ इस भोजन में हम सब का हिस्सा है कवे भीया, मैंने ही तो आपको उस भोजन के बारे में बताया था जो भी है, मैं इस में से किसी को कुछ नहीं दूँगा कवा, वो पोटली ले कर वहां से अपने घर चला जाता है अपने पती के पास भोजन की पोटली देह कर गोरी बहुत खुश हो जाती है कालू जी, आपसे तुम इतना सारा भोजन कमाल आए हो हाँ, अबसे हमें भोजन की कोई चिंता नहीं है किसान की पतनी च्छत पर जितना भी भोजन रखेगी वो हम ही उठा कर ले आया करेंगे तो फिर तुम्हें उनके साथ जाने की क्या जरूरत है हम दूसरे पक्षियों से पहले पहले ही इनसानों की बस्ती पहुँच जाएंगे और सारा दाना उठा लिया करेंगे हाँ, ये ठीक है, हम ऐसा ही करेंगे फिर दूसरे दिन कव्वा और कव्वी मुँ अंधेरे ही इनसानों की बस्ती में जाते हैं और किसान के घर की छट से सारा दाना उठा कर ठैली में डाल लेते हैं अब जल्दी से चलो कालू, ऐसा नहो कि दूसरे पक्षी हमें देख ले वो वहां से भाग जाते हैं दोस्तों, आज हम कालू कवे को साथ नहीं लेकर जाएंगे उसने कल भी हमें हमारा हिस्सा नहीं दिया था जल्दी चलो, उसके आने से पहले पहले ही हम निकल जाते हैं फिर चिडिया, कबूतर और तोता इनसानों की बस्ती की तरफ जाते हैं यहां तो कुछ भी नहीं है, केवल इसकडोरी में पानी ही है जिसने पानी रखा, उसने दाना भी रखा होगा यह जरूर उन कवों का ही काम है हम उनसे पहले नहीं, बलके वो हमसे पहले ही दाना उठा कर लेगे है हम शिकायत करेंगे, हम किसान की पतनी से डुष्ट कवों की शिकायत करेंगे फिर वो सब आंगन में बैठी हुई किसान की बतनी के पास जाते हैं मा जी वो डुष्ट कवे हमें आपका रखा हुआ भोजन नहीं खाने देते आज फिर हम भूके रहे हैं वो सारा ही भोजन उठा कर लेगे हैं जो खाया सो खाया बाकी जो बचा वो उठा कर घर लेगे हैं अपने अगर वो कवे इतने लालजी हैं तो उन्हें उनके लालज की सजा मिलनी चाहिए आप सब चिंदा न करें उन कवों को सजा जरूर मिलेगी पक्षी किसान की पतनी से कुछ अनाज लेकर वापिस जंगल चले जाते हैं चिडिया नदी पर बैठी हुई थी जब गोरी कवी वहां मीठा फल लेकर आती है ये फल बहुत स्वादिष्ट है गोरी कहां से लिया है आपने ये फल? ये फल मेरी मा लेकर आई है मेरे लिए आपकी माल आई है या किसान के घर की चछत से उठा कर लाए हैं आप ना, ना, हम तो आज इनसानों की बस्ती में गे ही नहीं दूसरे दिन सुभा सवे रही, कववा और कवी फिर से इनसानों की बस्ती की तरफ चले जाते हैं किसान की पतनी बहुत द्यालू है हमने उसे कोई डर नहीं है ऐसा कहते हुए कालू कवा पिंजरे में घुश जाता है पीछे ही गोरी कवी भी पिंजरे में जाती है जैसे ही वो तोनों पिंजरे में जाते है किसान की पतनी रसी खेंच कर पिंजरे का दरौजा बंद कर देती है कवो लालज बुरी बला होती है इतना भी क्या लालज कि तुम अपने ही दोस्तों को धोका देते हो मा जी हमें माफ कर दे मा जी हम लालज में आगे थे फिर हम कभी ऐसा नहीं करेंगे थोड़ी दिर बाद दूसरे पक्षी भी वहाँ आ जाती है वो रहे लालची कवे वो रहे वो पिंजरे में कैद है किसान की पत्नी ने इन्हें अच्छी सजा दी है अब ये कवे जान जाएंगे कि दोस्तों का साथ जरूरी होता है फिर पक्षी मजे मजे से भोजन खाते हैं चुडिया चुडिया बहन पलीज हमारी मदद करो किसान की पत्नी आपकी बात मानकर हमें आजाद कर देगी ताके आजाद होने के बाद तुम दोनों फिर से हमारे साथ चला की करो और हमसे पहले पहले ही आकर भोजन उठा कर ले जाओ चुडिया मा कसम हम कभी ऐसा नहीं करेंगे और ना ही तुम सबसे लड़ाई करेंगे किसान की पतनी भी सीड़ी लगा कर उपर आती है मैं तो समझी थी के लालची हम इंसान ही होते हैं मगर ये कवे तो हम इंसानों से भी दो हाथ आगे हैं पक्षियो आप दाना खाओ पानी पियो और ये कवे इसी पिंजरे में ही रहने दो इनकी अकल ठिकाने आ जाएगी मैं मर जाओंगा दोस्तों मुझे छोड़कर न जाना मैं मर जाओंगा मैं तो कैद में एक दिन भी जिन्दा नहीं रह सकता फिर वो सब पक्षी किसान की पतनी से कहते हैं माजी इन्हें माफ कर दें इन्हें अपनी कलती का एहसास हो गया है माजी पहले इनसे पेपर साइन करवा लें के ये फिर कभी लालच नहीं करेंगे फिर किसान की पतनी एक पेपर लिखती है और उन कवों से साइन करवाती है और उन्हें आजाद कर देती है कवे तो पिंजरे से निकलते ही वहां से भाग जाते हैं जिन्हें देखकर दूसरे पक्षी हंस रहे थे ऐसे कववों को उनके लालज की सजा मिलती है प्यारे दोस्तों इस कहानी को लाइक करना बिलकुल मत भूलना आपका धर्नेवाद सूखे पेड़ के नीजे आराम से लेटा हुआ कालू कववा गीत गा रहा था मैं कववा, मैं कववा काले रंग का मैं कववा, कुछ ना करना मेरा काम कालू कववा मेरा नाम कालू कववा मेरा नाम ला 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 जब उसकी नजर सामने से आती हुई चिडिया पर जाती है उसकी चौँच में भोजन देह कर कालू कववा चिडिया से भोजन लेने का सोचता है मर गया मर गया मैं गया मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा कोई मेरी मदद करे आए चिडिया कालो कवे की आवाज सुनकर वहां आ जाती है कालो कवे क्या हुआ है तुम्हें और तुमने अपनी आँखें क्यों बंद कर रखी है चिडिया चिडिया मैं यहां भाजन की खोज में आया था के कमबख्त दो मच्छर सीधे आए और मेरी आँखों में घुस गे मेरी तो आँखें ही नहीं खुल रही कवे भेया आँ मेरे पीछे पीछे उड़ते आए मैं आपको आपके घर तक छोड़ देती हूँ नहीं चिडिया ऐसे मुझसे उड़ा नहीं जाएगा मुझे जोरों की भूख लगी है मुझे थोड़ा सा भोजन दे दो यही एहसान होगा तुम्हारा मुझपर चिडिया नाट की कालू कवे को थोड़ा सा भोजन दे देती है और वहां से चली जाती है आहिस्ता से कालू अपनी एक आँख खोल कर देखता है और उचलने लगता है चली गई बेवकूफ चिडिया मुझे अपना भोजन दे कर चली गई आदा मैं खा लेता हूँ और आदा ले जाता हूँ गोरी के लिए फिर कालू कवा मजे मजे से आदा भोजन खाता है और आदा लेकर घर चला जाता है मैंने जैसे ही चिडिया को देखा तो तो मैंने अपनी दोनों आँखे बंद कर ली अच्छा कैसे कैसे मुझे भी करके दिखाओ ऐसे ऐसे मैंने अपनी दोनों आँखे बंद कर ली बहुत बड़े जोकर हो तुम भी कालू जी लो मैं ये चुड़िया से हताया हुआ आधा भोजन तुम्हारे लिए ले आया हूँ तुम भी ये भोजन खा लो फिर गोरी कवी वो भोजन खा लेती है वो दोनों पती पतनी हमेशा ऐसे ही दूसरे पक्षियों को उल्लू बना कर उनका भोजन लेकर खा लेते थे फिर एक दिन कालू कवा तोते के पास जाता है और उससे कहता है तोते तोते वो मर जाएगा वो मर जाएगा कालू कौन कौन मर जाएगा कुछ बताओ भी वो अमरूद का बड़ा पेड़ वो मर रहा है और वो अमरूद का बड़ा पेड़ मरते समय दो मीठे मीठे अमरूद खाना चाहता है अमरूद का पेड़ भला अमरूद क्यों मांगेगा ये मैंने उससे पूछा था उसने कहा के सारी जिंदगी उसने हमें मीठे अमरूद दिये है इसलिए मरते समय वो भी मीठे अमरूद खाएगा यार कालू मैं तो तुम्हारी भाबी हर्याली के साथ दूसरे जंगल जा रहा हूँ तुम ये दो अमरूद ले जा और अमरूद के बड़े पेड को दे दो कालू कवा तोते से मीठे अमरूद लेकर वहां से भाग जाता है वो वेराने में जाता है और वहां जाकर मजे मजे से मीठे मीठे अमरूद खा लेता है वारे कालू, आज तो अच्छे भले तोते को ही उल्लू बना दिया मैंने शाम को जब तोता और तोती दूसरे जंगल से वापिस आ रहे थे हरे भरे अमरूद के बड़े पेड को देह कर वो दोनों वहां जाते हैं बड़े अमरूद के पेड़ आप तो अच्छे भले हैं और कालू कोवे ने मुझे कहा कि आप मर रहे हो और दो मीठे अमरूद मांग रहे हो मैं तो ठीक हूँ तो क्या तुमने उसे मीठे अमरूद दे दिये थे हाँ दोस्त यही बात उसने मुझे से की और मेरे उपर जो दो ही अमरूद थे वो तुम्हारा नाम लेकर ले गया उसने मुझे से कहा कि मिठो दो अमरूद मांग रहा है पती जी इसका मतलब उस कालू कोवे के बच्चे ने हमें उलू बना दिया तुम्हे तो बनाया सो बनाया उस कालू कोवे ने तो मुझे भी उलू बना दिया अब तो उस कालू का कुछ ना कुछ करना ही होगा रात को तोता और कबूतर चिडिया के घर जाते हैं और चिडिया को सारी बात बताते हैं चिडिया, वो हमेशा जूट बोलकर हमसे भोजन ले लेता है, उसे सजा मिलनी ही चाहिए उपाए मैंने सोच लिया है, चिडिया, आप कल मुझे थोड़ी सी स्वादिष्ट खिचडी बना देना खिचडी, कबूतर भीया, खिचडी से कैसे कालू कवे को सजा मिलेगी बाकी की बात मैं आपको कल ही बताऊंगा फिर दूसरे दिन कबूतर चील के पास जाता है चील दी? मैंने सुना है, आपको मिठी खिचडी बहुत पसंद है हाँ कबूतर है, खिचडी में तो मेरी जान है तो फिराज शाम आप मेरे घर के सामने आ जाना, मैंने आपके लिए खिचड़ी बनाई है मैं शाम से पहले ही आ जाऊंगी, कबूतर खिचड़ी में शकर थोड़ी ज़्यादा डाल देना फिर कबूतर वहां से चला जाता है, चड़िया भी मीठी खिचड़ी बना कर ले आई थी, मिठू भी आ गया था कबूतर भेया, अब आगे का क्या काम है? चड़िया बहन, अब देखना के कैसे पिठेगा कालू कवा, वो भी डंडों से, डंडों से चील दी मारेगी उसे कबूतर भागा भागा कालू कवे के पास चाता है, और उससे कहता है कालू कवे यार, मैंने मीठी खिचडी बनाई है, क्या तुम खाओगे मीठी खिचडी? ये सुनकर कालू से पहले ही गोरी कवी बोलती है कबूतर, मेरे सुन्धर आंखों वारे भाई जी, कालू का तो कल से पेट खराब है, मैं खा लेती हूँ वो मीठी खिचडी पेट खराब में तो डॉक्टर भी खिचडी खाने का बोलती है, मैं भी खाऊंगा तो फिर जल्दी से जाओ, मेरे घर के बाहर डाल पर खिचडी की हंडिया पड़ी है, जाकर जल्दी से दोनों ही खालो मीठी खिचडी गोरी कालू से आगे और कालू गोरी से आगे भागता है, दोनों जल्दी से कबूतर के घर की दरफ जाते हैं अब मिले की सजा तुम्हें काले कवो, हमेशा हमें उल्लू बनाते हो कबूतर भागता हुआ पहाडों पर चील के पास जाता है बहुत मारा चील दी मुझे कालू कवे और उसकी पतनी ने बहुत मारा है कबूतर रे वो क्यों कालू कवे ने तुमें क्यों मारा है चील दी मैंने जो खिच्डी आप के लिए बनाई वो मुझे से कालू मांग रहा था मैंने मना किया तो मुझसे लड़ाई शुरू कर दी और मुझे मारा उस काले कवे की इतनी हिम्मत के मेरी खिचली तमसे छीन कर खाए उसे मैंने बताया था के खिचली तो मैंने अपनी चील दी के लिए बनाई है मगर ये सुनकर वो और भी गुसे में आ गया और मुझे डंडों से मारने लगा ये है वो डंडा जिससे कालू ने मुझे मारा था लाओ तुम ये डंडा मुझे दो और मेरे पीछे पीछे आओ मैं देखती हूँ उस काले कवे को कालू अब बस भी कर जाओ तुम्हारा पेठ है या कुणवा अब मुझे भी खा लेने दो बारी बारी पहले तुम्हारी बारी थी और अब मेरी बारी है दूसरे पेड के पीछे तोता और चिडिया चुपे हुए थे ये कबूतर ना जाने कहा जला गया अब तो कवो ने सारी ही खिचडी खा ली होगी इतनी ही देर थी के चील भी डंडाओ उठाए भागी भागी वहां आ जाती है रुको रुको काले कवो ये खिचडी तुम क्यों खा रहे हो चील को देहकर गोरी और कालू की तो जान ही निकल जाती है चील दी ये खिचडी हमें कबूतर ने दी है जूट ये जूट बोल रही है चील दी मैंने तो ये खिचडी आपके लिए बनाई थी मगर इन काले कवो ने मुझसे हंडिया ही चील ली फिर क्या था चील बड़े डंडे से दोनों कवों की खूब पिटाई करती है मेरी पूँच मेरी पूँच चील दी चाड़ दे चाड़ दे चील दी मेरी पूँच मेरी पूँच तोट जाएगी पिटाई करने के बाद चील वहां से चली जाती है चडिया और मिठू भी वहां आ जाते हैं सब हंस रहे थे हमें उल्लू बनाते हो आज सजा मिली है तुम्हें हमें उल्लू बनाने की गंदी आँखों वाले कबूतर ये तुमने ठीक नहीं किया हमारे साथ जो तुम करते हो वो ठीक होता है कभी मुझे कभी चडिया को और कभी हमारे मिठू को उल्लू बनाते हो तुम्हें फिर रोते हुए कव्वे वहां से चले जाते हैं ऐसे कबूतर उन्हें सजा देता है और उनकी पिटाई चील से करवाता है